जय हिंद दोस्तों, CTET के वेबसाइट पर CTET एग्ज़ाम का आंसर की अपलोड हो चुका है। ओके, बट इस आंसर की को कैसे चेक करना है, क्या प्रोसेस है, इस वीडियो में मैं आपको समझा रही हूँ। और ये भी देख लेना कि किन लोगों को ये चेक करना चाहिए। ओके, तो देखो, सबसे पहले आपको जो इंस्ट्रक्शन मिली थी कि आपको अपना रिस्पॉन्स की डाउनलोड करना है, तो अगर आपने नहीं किया है तो सबसे पहले ये कर लेना। ओके, फिर उसके बाद जो आपका मेन क्वेश्चन पेपर है वो डाउनलोड कर लेना। फिर उसके बाद अपना आप आंसर की डाउनलोड कर सकते हो। तो ये है तीनों स्टेप्स, ठीक है। अब देखो, तीनों चीज़ आप डाउनलोड करोगे तो क्या-क्या चीज़ें आपको मिलेगी देखने को, यहाँ पे समझ लेते हैं। तो सबसे पहले जब आप अपना रिस्पॉन्स की, अ, डाउनलोड करोगे तो उसमें आपसे एप्लीकेशन नंबर या तो रोल नंबर मांगेगा, उसके साथ साथ डेट ऑफ बर्थ मांगेगा। तो आप अपना रिस्पॉन्स की इस तरह से डाउनलोड कर सकते हो, जिसमें कि आपको अपना चोजन ऑप्शन दिखेगा कि आपने क्या चूज़ किया है, ठीक है। फिर दूसरी चीज़ क्या करना है, क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करना है। तो क्वेश्चन पेपर, अ, आपका जिस दिन आपका एग्ज़ाम हुआ था वो डेट और कौन सा पेपर आपको डाउनलोड करना है वो चीज़ और लैंग्वेज का सीक्वेंस आपको वहाँ भरना पड़ेगा, तब आप क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड कर सकते हो। देख लो यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें मांगेंगी कि आपका एग्ज़ाम किस दिन है, मतलब किस दिन आपने एग्ज़ाम को दिया था, और कौन सा पेपर आपको देखना है, मतलब कौन सा क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है, पेपर वन या पेपर टू। और देखो यहाँ पे सीक्वेंस जो यहाँ पे दी गई है, सबसे पहले इंग्लिश, फिर उसके बाद हिंदी। अगर आपने इस सीक्वेंस में लैंग्वेज को चूज़ कर रखा था तो आप इस पे क्लिक करना, अगर आपने पहले हिंदी लिया था और दूसरे में इंग्लिश तो आप इसे चूज़ करना, ठीक है। तो ये आपका सीक्वेंस रहेगा। फिर लास्ट आप क्या करोगे, अपने आंसर की को यहाँ से डाउनलोड कर लेना, जो कि आपको लिंक दिख रहा था आगे, ठीक है। तो ये था मेन आपका प्रोसेस, और फिर आप तीनों को मैच करोगे, ये था। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या आ रही है, किसको, अ, नहीं चेक करना चाहिए। तो देखो, जब आप अपना रिस्पॉन्स की डाउनलोड करोगे तो रिस्पॉन्स की में काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस शो ही नहीं हो रहे हैं। तो जब क्वेश्चन ही नहीं शो कर रहे हैं तो कहाँ से वो मैच कर सकेंगे, तो फिर दिक्कत होगी ना मैच करने में, तो वो लोग तो नहीं कर सकते हैं चेक। तो ऐसे लोगों को चेक नहीं ही करना चाहिए जब रिस्पॉन्स की ही नहीं शो हो रहा है तो। लेकिन जिनका रिस्पॉन्स की शो हो रहा है तो आप प्लीज़ अपना चेक कर लेना, क्योंकि ऐसे कई सारे क्वेश्चंस थे जो कि गलत थे एग्ज़ाम में, ठीक है। या फिर हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज के पैसेज अलग थे, क्वेश्चन अलग था, कई शिफ्ट में ऐसे प्रॉब्लम देखने को मिली है। तो मेनली आपको वहाँ पर अपने क्वेश्चंस को क्लेम करना है, तो क्लेम करने के लिए आपको चेक करना ज़रूरी हो जाएगा, ठीक है। तो जिनके भी रिस्पॉन्स की शो हो रहे हैं तो वो प्लीज़ अपने आंसर्स को अच्छे से मिला लो, और जिनके शो ही नहीं हो रहे हैं तो फिर क्या ही बोला जाए, ऐसा होना तो नहीं चाहिए था, बोर्ड की तरफ से इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए था, बट शो नहीं हो रहे हैं तो ये आपकी, आपकी गलती नहीं है, ठीक है। बट जिनके हो रहे हैं आप लोग ज़रूर से चेक कर लेना और इसी प्रोसेस से चेक करो तो सारी चीज़ें सही हैं, आंसर की गलत नहीं है आपका। Okay, all the best, thank you, bye.